नमस्कार आपके साथ उत्तरप्रदेश वधान सभा के चुनावी नतीजे आब आने शुरू हो चुके हैं और बात करेंगे लखीमपूर खिरी सीट की जहां से ये उमीद नहीं जताई जा रही थी कि BJP आसे जी दज कर सकती है बीते कुछ महीनों में जो हिंसा यहां पर हुई है उसको लेकर ऐसा माना जा रहा था कि BJP आहां से क्लीन स्वीप हो जाएगी लेकिन नतीजे बिलकुल उसके विपरित निकल कर सामने आए हैं आपको बता दे कि लखीमपूर खिरी के टोटल आट सीटो पर BJP ने अपनी बड़ी जीत दर्च की है उत्तर प्रदेश के केंडरेगी राजमंत्री अजे सेंग टेनी ने यहां से जीत दर्च की है जहां पर यह माना जा रहा था कि समाजवादी पार्टी और कॉंग्रिस का दबदबा इस बार के विधान सबाचुनाव में देखने को मिलेगा लेकिन ऐसा बिलकुल भी होता पर नजर नहीं आया बीजेपी ने एक बर फिर से यहां पर अपना पडचम लहरा दिया है और बाकी पाच्चियों को पूरी तरीके से क्लीन स्वीप कर दिया है दरसल लखीमपुर खिरी में तिकनुकिया हिंसा मामला अब सब खूप सुर्खियों में रहा लखीमपुर से लेकर लखनव तक जम कर हंगामा होता रहा माना जा रहा था कि आठ विधानसवा सीचों वाले लखीमपुर खिरी जिले में हुई यहिंसा चुनाव में बीजेपी पर प्रभाव डालने वाली है विपक्ष बेस मुद्दे पर जम कर लगातार हमला वर रहा इसके बावजूद भाजपा ने कींद्र की राज मंत्री अजे मिश्र टेनी के जिले में आठ में से सभी आठ सीटे जीत ली जानकारी के अनुसा लखीमपुर खिरी में पलिया विधानसवा सीच से बीजेपी के प्रत्याशी हरविंदर सिंग सहनी रोमी कस्ता विधानसवा सीच से बीजेपी प्रत्याशी विनोध शंकर अवस्ती शीनगर विदानसवा सीट से बीजेपी प्रत्याशी मंजूत त्यागी गोला विदानसवा सीट से बीजेपी प्रत्याशी अर्विंद गिरी निगासन विदानसवा सीट से बीजेपी प्रत्याशी शशांक वर्मा ने चुनाव जीत लि नी रही चुनाफ के समय ऐसी घटना लोगों के लिए सबसे बड़ा मसला भी रही इंसाफ के उमीद तो दिखाई पड़ रही थी लेकिन मन में एक शक था कि अगर पिता कुरसी पर है तो कहीं उनकी ताकत और उनका रसूक इंसाफ के ढाल ना बन पाए टिकनुकिया में हिंसा मामला राजनितिक मुद्दा भी बनाने की कोशिश की गई लखिमपुर खिरी के लिए हिंसा के घटना ही सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा रहा गौड तलब है कि लखिमपुर जिले के निघासन विधान सबा से कभी अजय मिश्र चेनी विधायक थे 2022 में आशीश मिश्रा इसी निघासन सीट से चुनाव लड़ने की तयारी में थे निघासन इलाके में चौराहो दिवारू पर आशीश मिश्रा के बैनर पोस्टर लगा दिये गए थे इसके अलावा निघासन शहर में आशीश मिश्रा और फुमोनू के नाम पर भारती जरता पार्टी का कार्याले भी खोला गया था यहां तिकनुकिया हिंसा के बाद आशीश मिश्रा की गिरफतारी से लेकर पुलिस की चार्ची डाखिल करने तक विपक्ष लगातार कींडरी ग्री राजमिश्र टेनी के इस्तिफ़े की मांग भी करता रहा लखीमपूर खिरी में जो हिंसा घटी उसको लगातार राजमिश्र टेक मुद्दा मनाए गया और ऐसा माना जा रहा था कि भाजपा को इससे अच्छा खासा नुकसान हो सकता है तमाम पाचियों के तरफ से विपक्ष दल के तरफ से हिंसा को राजमिश्र टेक मुद्दा मना कर लगातार उभारा जा रहा था विपक्ष लगातार भाजपा पर हमला वर होता हुआ नज़र आ रहा था पर इसका कोई फाइदा लखिमपूर खिरी सीच पर होता हुआ नज़र नहीं आया और भाजपा ने लखिमपूर खिरी के सबी आचों सीचों पर जीप दर्ज कर लिए और बाकी पाचियों को लखिमपूर खिरी में भाजपा की प्रचांड जीत हुई है फिलार के लिए सब्डेट में इतना ही आनकरी खबरों के लिए हम आई साथ बने रही न्यूस फॉर्नेशन में नमस्कार